आप सभी का स्वागत है आपके प्यारे से YouTube channel M CLASSES में। तो दोस्तों आज जो आपका एग्जाम हुआ है चित्रकला ड्राइंग का, उस पेपर का मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो के अंदर सॉल्यूशन करवाने वाला हूं। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए और आप सभी बच्चे लास्ट में ये बताना कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपके कितने मार्क्स इस पेपर के अंदर आ जाएंगे। देखो काफ़ी बच्चे के कमेंट आ रहे हैं कि सर ड्राइंग में पास होने के लिए कितने मार्क्स लाने होंगे। तो बच्चों मैंने ड्राइंग में पासिंग मार्क्स का एक कंप्लीट बच्चों प्रूफ के साथ वीडियो बना रखा है। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है पासिंग मार्क्स को, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बच्चों मैंने उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप जाकर उस वीडियो को भी एक बार जरूर से जरूर देख लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों आज के पेपर का हम सोल्यूशन। तो देखिए आपके सामने जो आपका एग्जाम हुआ था बच्चों, वो आपका एग्जाम हुआ था 24 नंबर का। ध्यान रहे बच्चों, जो ड्राइंग का एग्जाम होता है वो हमेशा 24 नंबर का ही होता है। तो देखिए जो आपका खंड ए था, सेक्शन ए, उसके अंदर आपसे पूछे गए थे बहुविकल्पीय प्रश्न। तो देखिए एक बच्चे का मैंने पेपर लिया हुआ है बच्चों, आप सभी बच्चों को मैं आंसर बताऊंगा। जो टिक लगा हुआ है बच्चों उसको आप परफेक्ट आंसर मत मानिएगा, मैं पहले आपको बोल देता हूँ, ठीक है। देखो त्रिशला के चौदह स्वप्न किससे संबंधित है? तो ये भाई संबंधित है कल्प सूत्र से। बे ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है काल का चार्य कथा संबंधित है। तो ये जो कथा है आपकी ये संबंधित है आचार्य कालका की कहानी, यानी कि ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। पूछ रहा है कि मालवा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो जो प्रमुख चित्रकार था वो था भाई आपका माधो दास। बे ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है जहांगीर का सपना कृति किसने चित्रित की थी? तो ये जो आपकी चित्रित की थी भाई ये थी आपका अबुल हुसैन ने। ऑप्शन आपका से बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, फोग म्यूजियम ऑफ आर्ट कहाँ पर स्थित है? तो ये जो आपका स्थित है ये है आपका कैम्ब्रिज यानी कि ब्रिटेन में स्थित है। इस बच्चे ने हैदराबाद कर रखा है बच्चों, जो बिल्कुल ही गलत है। तो ए ऑप्शन आपका इसका बिल्कुल सही होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है बीजापुर चित्रकला शैली से संबंधित चित्र है। तो कौन सा चित्र संबंधित है? तो ये आपका है नुजुम अल उलूम। यदि बच्चों आपको ये सॉल्यूशन अच्छा लग रहा हो, वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को उन सभी दोस्तों को पहुंचा देना जिन्होंने आज ड्राइंग का एग्जाम दिया है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तारीफ ए हुसैन शाही कृति किस शैली से संबंधित है? तो ये आपकी जो संबंधित है ये होगी बच्चों आपकी अहमदनगर शैली से। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही आंसर होगा। तो बच्चों ये थे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिसके अंदर आपको रिक्त स्थानों को भाई भरना था। तो पहला क्वेश्चन था बच्चों, विहिजाद खालिस्तान शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो ये बच्चों आपका फारसी नहीं आएगा, इसके अंदर आएगा आपका तेंगूर, आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है की चेस्टर बीडी लाइब्रेरी खालिस्तान में स्थित है। तो ये जो लाइब्रेरी है भाई आपकी, ये डेबलिंग, किसके अंदर भाई? डेबलिंग के अंदर ये स्थित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, खालिस्तान चुगतई की प्रसिद्ध वास्तुकृति यानी पेंटिंग है, तो इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या हो जाएगा आपका? राधिका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रोग्रेसिव आर्टिस्टिक ग्रुप का गठन खालिस्तान में हुआ था। तो ये कब गठन हुआ था भाई? ये गठन भाई आपसे ना स्थान नहीं पूछ रहा बच्चों, इसमें सन पूछी जा रही है। तो ये सन आपका हुआ था 1946 के अंदर। अगला क्वेश्चन है, मिथिला पेंटिंग्स का संबंध खालिस्तान राज्य से। बच्चों पटना आपने गलत लिखा है, पहली बात मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि पटना राज्य नहीं होता है। तो राज्य पूछा है तो बच्चों पटना कहाँ आता है? पटना आता है बच्चों बिहार के अंदर। तो आप पटना गलत भरकर आए हो, आपको बिहार लिखकर आना था, क्योंकि बच्चों इसमें राज्य पूछा है। यदि राज्य नहीं होता तो पटना आपका बिल्कुल सही आंसर माना जाता, लेकिन राज्य है इसीलिए आपको पटना नहीं लिखना है, बिहार लिखकर आना था। आगे है क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें आपको अति लघुरात्मक यानी कि एक पंक्ति में आपको उत्तर लिखना है। तो पहला क्वेश्चन है, उत्तराध्ययन सूत्र क्या है? तो बच्चों ये क्या है? एक जैन धर्म का होता है, तो जैन धर्म आप लिखकर आ सकते थे। अगला क्वेश्चन है, किसी एक सहचित्र जैन पोथी का नाम आपको लिखना है। तो आप एक पोथी का नाम इजीली बच्चों लिख सकते हो, ज्ञान सूत्र आप इसके अंदर लिखकर आते तो काफी आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर बैठता। अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा शैली के किस के किसी एक प्रसिद्ध चित्रकार का आपको नाम बताना है। तो उसका एक नाम हो जाएगा बच्चों मुकेश कुमार भी आप लिखकर आ सकते थे। मंकू आप ये क्या बच्चों समझ में नहीं आ रहा क्या लिखकर आए बच्चे, तो मुकेश कुमार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा ने मुख्य रूप से किस रंग माध्यम को अपनाया? तो बताइए किस रंग माध्यम को अपनाया? तो ये जो अपनाया था भाई ये तेल माध्यम को, किसको? तेल माध्यम को अपनाया था। अगला क्वेश्चन है, टीलर ऑफ the soil कृति किसने से चित्र चित्रित की थी? चित्रित बच्चों की थी, उसका नाम आपको बताना। तो ये की थी भाई आपके नंद लाल बोस ने, नंदलाल बोस ने क्या थी? चित्रित की थी। अगला क्वेश्चन है आपका, भूखा बंगाल कृति किसने चित्रित की थी? तो ये किसने की थी भाई? ये आपकी की थी चित्रो प्रसाद ने। किसने? चित्रो प्रसाद ने आपकी की थी। अगला क्वेश्चन है, वेरली पेंटिंग्स का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है महाराष्ट्र राज्य से, याद रखिएगा बच्चों। तो ये थे आपके भाई वन लाइनर क्वेश्चन। इसके बाद बच्चों आप देख सकते हो पूरा पेपर, पेपर थोड़ा सा बच्चों लेवल कह सकते हो कि टफ रहा होगा, ऐसा मेरा मानना है। ठीक है बच्चों, तो ये आज का पेपर था। यदि बच्चों आपको ड्राइंग में पासिंग मार्क्स का वीडियो चाहिए तो लिंक बच्चों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, आप जाकर वीडियो को देख लीजिएगा कि आपको ड्राइंग में पास होने के लिए 24 नंबर में से कितने नंबर लाने होंगे। कंप्लीट बच्चों मैंने वहां इंफॉर्मेशन दी हुई है प्रूफ के साथ। तो मिलते हैं बच्चों एक और बेहतर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।